नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रंजन एक बार फिर हाजिर हूँ आप सबों के साथ अप्लाइड वेटनरी मेडिसिन पर चर्चा करने के लिए। आज के एनिमल डिजीज़ का टॉपिक है BRUCELLOSIS in BOVINE a ZOONOTIC DISEASE, बहुत ही इम्पोर्टेंट डिजीज़। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। यह disease gram negative non motile non capsulated bacteria के कारण होता है, जिसे ब्रुसेला स्पीसीज कहते हैं। Etiology. Brucellosis is also called ABORTION STORM in cattle and UNDULATING FEVER in humans. Causative agent मुख्य रूप से ब्रुसेला एबॉर्टस है, साथ में ओकेजनली ब्रुसेला स्विस और ब्रुसेला मेलिटेंसिस भी जो है कैटल्स में पाया जाता है। एपिडेमियोलॉजी अर्थात डिजीज का विस्तार। इन्फेक्शंस बहुत ही तेज़ी से स्प्रेड करता है। ब्रुसेला के कारण एबॉर्शंस होता है। ब्रुसेला के एक्सपोजर के बाद एबॉर्शंस एटलीस्ट एक बार तो अवश्य होता है, इसका मुख्य लक्षण है। फर्स्ट एक्सपोजर के बाद एबॉर्शन अवश्य होता है। एबॉर्शन के बाद सब्सिक्वेंट गेस्टेशंस और लैक्टेशंस नॉर्मल दिखाई पड़ता है। ऑर्गेनिजम्स जो है वो सेड करता है प्लेसेंटा, एमनियोटिक फ्लूइड और मिल्क के थ्रू। इसका मतलब यूट्राइन कंटेंट में ये ऑर्गेनिजम्स परसिस्ट करता है। ब्रुसलोसिस डिजीज़ का जीनोटिक इम्पोर्टेंस होने के कारण यह डिजीज़ पशुपालकों और वेटनरियंस के लिए इक्वली रिस्क का फैक्टर बन जाता है। डिजीज़ का normal transmission ingestion of organisms के थ्रू होता है, जो कि प्रेजेंट रहता है aborted foetus, fetal membranes, uterine और एमनियोटिक फ्लूइड्स में। केस ऑफ कैटल डिजीज़ के ट्रांसमिशन का मुख्य कारण ingestion of contaminated feed and water है और licking of genitalia of other animals भी हो सकता है। Venereal transmission in case of bull जो है रेयर होता है, लेकिन पाया जा सकता है। ब्रुसलोसिस डिजीज के ट्रांसमिशन का एक और कारण आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन तब हो जाता है जब सीमेन ब्रुसला से कंटामिनेटेड होता है और उस सीमेन को कृत्रिम गर्भाधान के माध्यम से काऊ के यूट्रस में डिपॉजिट कर दिया जाता है। एनिमल्स के साथ-साथ ह्यूमंस में भी ब्रुसेला के ऑर्गेनिजम्स का एंट्री का जो रास्ता है वो है म्यूकस मेम्ब्रेन, कंजक्टिवा, वुंड्स और इंटैक्ट स्किन। इन डायरेक्ट माध्यमों से ऑर्गेनिजम्स बॉडी के अंदर एंट्री कर सकता है। In case of human, source of infection जो है वो इन्फेक्टेड एनिमल्स कैटल्स के अलावा pig, goat, rat, monkey, fox, dogs, fish और अदर एनिमल्स हो सकता है, जो इस चार्ट में दिखाया जा रहा है।
ब्रुसलोसिस कॉज करने वाला ब्रुसला ऑर्गेनिजम्स डायरेक्ट सनलाइट के प्रेजेंस में कुछ घंटों में किल हो जाता है, जिसका उपयोग करके इन्फेक्टेड और एबॉर्टेड मटेरियल्स को डायरेक्ट सनलाइट में छोड़ देना काफ़ी उपयुक्त है उस स्टरलाइज उसे स्टरलाइज करने के लिए। अब आते हैं महत्वपूर्ण सेक्शन क्लिनिकल फाइंडिंग्स पर। इन फील्ड कंडीशन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। लास्ट ट्राइमेस्टर सिक्स मंथ से नाइन्थ मंथ के बीच में एबॉर्शन इसका ऑब्वियस साइन है। इसके साथ साथ स्टिल बॉर्न और वीक काफ्स इसका इम्पोर्टेंट साइंस है। अदर क्लिनिकल फाइंडिंग्स के रूप में रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ मिल्क प्रोडक्शन कम हो जाता है, हेल्थ जो है ज़्यादा अफेक्टेड नहीं होता है। मेल कैटल अर्थात बुल्स के केस में seminal vesicles, ampulla, testicles, epididymis ये इन्फेक्टेड होता है। इस कारण ऑर्गेनिजम्स सीमेन में पाया जाता है। एग्लूटिन्स जो है वो प्रेजेंट रह सकता है सेमिनल प्लाज्मा में इन्फेक्टेड बुल्स के केस में। ऑर्गेनिजम्स मुख्य रूप से टेस्टिकल्स में रहता है, जिस कारण से टेस्टिकुलर एब्सेस डेवलप हो जाता है, ऑर्काइटिस पाया जाता है। इसके साथ साथ इन्फेक्शन अगर क्रोनिक हो जाता है तो जॉइंट्स अफेक्टेड होता है, जिस कारण से आर्थराइटिक जॉइंट्स जो है कुछ कैटल्स में पाया जा सकता है। ब्रुसलोसिस डिजीज डायग्नोसिस करने के लिए हमारे पास तीन माध्यम है। क्लिनिकल साइन सिम्टम्स, जिसमें abortion in case of female cow और orchitis in case of male cattle ये शामिल है। इसके अलावा सीरोलॉजिकल टेस्ट के रिजल्ट के आधार पर और माइक्रोबियल कल्चर करके हम लोग डिजीज डायग्नोसिस कर सकते हैं। In case of live animals microbiological culture करने के लिए सैंपल्स का कलेक्शन हम लोग प्लेसेंटा और अडर सिक्रेशन से कर सकते हैं। एबॉर्टेड फीटस के केस में माइक्रोबियल कल्चर करने के लिए सैंपल का कलेक्शन हम लोग स्टोमिक कंटेंट्स और लंग्स से कर सकते हैं। Screening for large group of animals, इसमें हम लोग ब्रुसलोसिस कार्ड टेस्ट और रिवेनॉल प्रेसिपिटेशन प्लेट टेस्ट का यूज कर सकते हैं। दोस्तों, in field condition animal herd के केस में स्क्रीनिंग टेस्ट के रूप में सबसे ज़्यादा अप्लीकेबल और कन्वीनियंट टेस्ट है मिल्क रिंग टेस्ट। अब बात करते हैं कंट्रोल ऑफ ब्रुसलोसिस पे। याद रखें दोस्तों, बोवाइन के केस में there is no effective treatment. Infection को कंट्रोल किया जा सकता है थ्रू वैक्सीनेशन। यंग काफ जो कि चार महीने से आठ महीने के बीच का है, बिफोर ब्रीडिंग उसको वैक्सीनेशन किया जा सकता है। किसी भी बड़े क्षेत्र से, बड़े फार्म से या बहुत मवेशियों के झुंड से बीमारी को ख़त्म करने के लिए महत्वपूर्ण तरीका है रेगुलर सेरोलॉजिकल टेस्टिंग, जिसके आधार पर पॉजिटिव पाए गए एनिमल्स को सेग्रीगेट करके अलग कर देना ही इस बीमारी को रोकथाम के लिए महत्वपूर्ण उपाय है।
स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए महत्वपूर्ण मिल्क रिंग टेस्ट को निम्नलिखित प्रकार से किया सकता है। मिल्क सैंपल लेकर के उसमें ब्रुसला एंटीजन को मिलाया जाता है। मिल्क को 35 डिग्री सेल्सियस पर एक घंटा या उसके अधिक के लिए इंक्यूबेट किया जाता है और उसके बाद ऊपरी सतह पर रिंग को देखा जाता है। अगर रिंग पाया जाता है तो वो पॉजिटिव है, रिंग नहीं पाया जाता है तो वो निगेटिव है। ब्रुसलोसिस से रिलेटेड और भी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन के लिए दिए गए साइट का उपयोग कर सकते हैं, जिसमें ओ आई ई और डब्ल्यू एच ओ महत्वपूर्ण साइट है। कृत्रिम गर्भाधानकर्ता अर्थात ए आई वर्कर्स के लिए महत्वपूर्ण सुझाव। हमेशा मास्क का उपयोग करें, फुल हैंड ग्लव्स का प्रयोग करें, आँख में चश्मे का उपयोग करें, ताकि डिजीज कॉज करने वाले ऑर्गेनिजम्स को अपने अंदर एंट्री से रोका जा सके और ZOONOTIC DISEASE को फैलने से रोका जा सके। पशुपालकों के लिए महत्वपूर्ण सुझाव। अगर पशुओं में गर्भावस्था के अंतिम तीन माह अर्थात छः महीने से नौ महीने के बीच में एबॉर्शन होता है तो सावधानी बरतें। एबॉर्शन के बाद फीटस या फिर प्लेसेंटा को डायरेक्ट हैंड से टच न करें। नज़दीकी पशु चिकित्सक से अवश्य सलाह लें और सावधानी से काम करें। दोस्तों, कच्चे दूध के इस्तेमाल से बचें। दूध का उपयोग हमेशा बॉयल करके ही करें। दी गई जानकारी का उपयोग BRUCELLOSIS DISEASE को फैलने से रोकने में अवश्य करें और लोगों के साथ शेयर करें। एक नए वीडियो के साथ फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।